हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by Rajput Sunny के हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम देखेंगे कुछ सोशियोलॉजी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। अगर इससे पहले हमने कई प्रैक्टिस सेट करवाए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, उसमें लगभग 1500 से ज़्यादा क्वेश्चन कवर किए गए हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, सामाजिक एकात्मक तथा विधि के प्रकारों के संबंधों को निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया है? सामाजिक एकता तथा विधि के प्रकारों के संबंधों को निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया है? Emile Durkheim, Max Weber, Vilfredo Pareto, R K Merton. तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक एक, एकात्मकता तथा विधि के प्रकारों के संबंधों की व्याख्या की है। अगला, समाज में व्यवहार से संबंधित कुछ नियम नैसर्गिक रूप से विकसित होते हैं, जबकि कुछ अन्य सुविचारित सर्जन में उपजात होते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक विचार विमर्श का उत्पाद है? लोकाचार, प्रथा, विधि, लोकरीतियाँ। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, विधि। समाज में व्यवहार से संबंधित कुछ नियम नैसर्गिक रूप से विकसित होते हैं, जबकि कुछ अन्य सुविचारित सर्जन होते हैं। तो जो सुविचारित अर्थात विचार करके नियम बनाए जाते हैं उन्हें विधि कहते हैं। अगला, रॉबर्ट रेडफील्ड के अनुसार लोक समाज से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? वे लघु होते हैं, वे वियुक्त होती हैं, वे विषम होती हैं, वे रूढ़िवादी होती हैं। तो रॉबर्ट रेडफील्ड के अनुसार लोक समाज विषम न होकर सम होती है, अर्थात समानता पाई जाती है इसमें। अगला, नीचे दिए गए सामाजिक सांस्कृतिक प्रक्रियाओं का सही अनुक्रम कौन सा है? विकल्प है सांस्कृतिक संपर्क, आत्मसातकरण, समायोजन, संघर्ष, समायोजन, आत्मसातकरण, संस्कृति संपर्क, संघर्ष, या सांस्कृतिक संपर्क, संघर्ष, समायोजन, आत्मसातकरण, या समायोजन, संघर्ष, सांस्कृतिक संपर्क या आत्मसातकरण। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सांस्कृतिक संपर्क होगा, संघर्ष होगा, समायोजन होगा, तब आत्मसातकरण होगा। अगला, नातेदारी की निम्नलिखित में से सबसे अच्छी परिभाषा कौन सी है? संबंधियों का समूहन, सामाजिक मान्यता प्राप्त संबंध, या सांस्कृतिक अनुकूलित संबंधों की मान्यता, या वंशावली संबंधों की सामाजिक मान्यता तथा अभिव्यक्ति। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नातेदारी का सबसे उपयुक्त परिभाषा वंशावली संबंधों की सामाजिक मान्यता तथा अभिव्यक्ति होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? एक पहचान जो कि संस्कृति को अपने मानदंडों से निर्धारित होती है, बी एक तर्क जिसके अनुसार संस्कृति के विभिन्न भाग एक दूसरे से अंतर संबंधित हैं, या या का अभिप्राय कोई भी संस्कृति परिशुद्ध रूप से आकी जाती है। और अगला है हमारा, इसका अभिप्राय होगा विभिन्न संस्कृतियां सार्वभौमिक तत्वों के प्रसंग में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं।
तो <clears throat> इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, एक पहचान जो कि प्रत्येक संस्कृति में अपने मानदंडों को निर्धारित करती है। यह कथन हमारा सही है। अगला, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित है? पैशाचिक विवाह का स्वरूप है, पति भगनी विवाह उपजाति है, प्राथमिक समूह नियोग है या बहुपति विवाह या धार्मिक प्रथा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पैचास विवाह है, विवाह का एक स्वरूप है, हिंदू विवाह का एक स्वरूप है पैचास विवाह। अगला, सामाजिक व्यवहार के विश्लेषण के सिद्धांत के अनुसार विसामान्य व्यवहार का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? शारीरिक क्षमता की असमानता, सामाजिकरण की परिवर्ती कोटि या व्यक्ति में द्वंद्व, आर्थिक तथा राजनैतिक व्यवस्था में संघर्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कि सामाजिक व्यवहार के मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के अनुसार बीस सामान्य व्यवहार का कारण है व्यक्ति में द्वंद्व, अर्थात व्यक्तित्व में द्वंद्व। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विचार कथन, निम्नलिखित कथनों पर से विचार कीजिए। विवाह एक महत्वपूर्ण सामाजिक संस्था है, क्यों है? यह पति पत्नी के बीच एक पवित्र तथा अस्थायी बंधन के कारण, इसका उद्देश्य संतानोत्पत्ति तथा बच्चों का पालन पोषण करना है, यह यौन नियंत्रण तथा सामाजिक सुमेल में सहायक होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, कि यह पति पत्नी के बीच एक पवित्र और अस्थायी संबंध है और यह यौन नियंत्रण अर्थात सामाजिक सुमेल में सहायक है। तो इसका राइट आंसर डी होगा, दो और सॉरी दो और तीन। इसका उद्देश्य संतानोत्पत्ति और बच्चों का लालन पोषण करना है और यह यौन नियंत्रण सामाजिक सुमेली में सहायक होती है। तो और जबकि यह संबंध हो, संबंध को व्यक्त करता है, तो इसलिए यह नहीं होगा। अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार विचार कीजिए। अगस्त काम्टे के अनुसार सामाजिक प्रगति धर्मशास्त्रीय से निश्चित निश्चयता अवस्थाओं में प्रगमन करती है। अगला है, हॉबहाउस के अनुसार आदिम समाज की सुस्पष्ट विचारधारा को लेकर सामाजिक समाज की आधुनातन वैज्ञानिक विचारधारा तथा सॉरी आधुनातन वैज्ञानिक विचारधारा सामाजिक विचारधारा के पांच चरण हैं। तीसरा है, मार्क्स के समाज के आदिम समाज में समाजवाद तथा स्वाभाविक विकास के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। और आखिरी आंसर है, टॉयनबी ने सभ्यताओं के विकास की चर्चा की है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा सी, एक, दो और चार। तो चार हमारा है, टॉयनबी ने सभ्यताओं के विकास की चर्चा की है। इसके अलावा हमारा है अगस्त काम्टे के अनुसार सामाजिक प्रगति धर्मशास्त्र के निश्चयात्मक अवस्थाओं का प्रगमन करती है, जबकि एल टी हॉबहाउस के अनुसार सामाजिक समाज या आदिम समाज की सुस्पष्ट विचारधारा से लेकर आधुनिक समाज की आधुनिकतम वैज्ञानिक विचारधारा तक सामाजिक विचारधारा के पांच चरण हैं। तो यह तीनों कथन सही है, जबकि मार्क्स ने समाज के आदिम साम्यवाद में समाजवाद तक स्वाभाविक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया है, इसलिए यह गलत है।
और अगला है हमारा प्रश्न, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। संयुक्त संपत्ति, संयुक्त आवास, समान पूर्वज, लचीली सत्ता, उपरोक्त में से कौन सा संयुक्त परिवार के प्रमुख विशेषताएँ हैं? तो इसका राइट हो जाएगा संयुक्त संपत्ति, संयुक्त आवास और समान पूर्वज संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषताएँ हैं। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। वैवाहिक, जननी जनक जनकगत, समरक्त, अनुष्ठानिक, उपरोक्त में से परि, परिवार में उपरोक्त में से समाज से मान्यता प्राप्त विशिष्ट संबंध कौन से हैं? तो वैवाहिक संबंध, समरक्त संबंध तथा अनुष्ठानिक संबंधों को समाज द्वारा मान्यता प्राप्त है, जबकि जननी जनाकत यह नहीं है। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला, हेनरी मैन का मत, मत था कि मूल रूप से परिवार थे पितृसत्तात्मक, पितृवंश वंश परंपरात्मक या मातृसत्तात्मक या मातृवंश परंपरागत या समूहोन्मुख या द्विवंश परंपरा या बहिर्समूह बहिर्समूहात्मक तथा एक वंश परंपरागत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, हेनरी मैन ने पितृसत्तात्मक या पितृवंश परंपरागत परिवार की बात की है। अगला, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए। महिला वंशक्रम वंशक्रमानुसार वंशक्रम के पदांकित करने की प्रथा है महिला, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन, पुरुष तथा महिला वंशानुक्रम में पदांकित करने की प्रथा को कहेंगे। और पारिवारिक सत्ता में जिस चंद्रा में पुरुष का रूप जिसमें पुरुष का वर्चस्व होता है उसे पुरुष प्रधान कहेंगे। और, और यहाँ पे दिया है चौथा है पारिवारिक सत्ता का संरचना का रूप जिसमें शक्ति तथा निर्माण की सहभागिता होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा चौदह का डी, तीन चार दो पाँच। तो समता डी का हमारा पाँच हो जाएगा, या समता से संबंधित है जहाँ निर्माण एवं सहभागिता की बात होती है। और जबकि ऐसे पारिवारिक सत्ता जिसमें पुरुष निर्णय लेता है उसका वो होगा, और पुरुष एवं महिला वंशानुक्रम पदांकित करने के लिए द्विपक्षीय होता है, और महिला वंशानुक्रम को पदांकित करने वाले मातृवंशी परंपरा होती है। अगला है ऐसी व्यवस्था जिसमें माँ के भाई में भाई को नातेदारी में प्रमुख स्थान दिया जाता है कहलाती है कुआड़, बुआ का अधिकार, मातुले या अनुसंतति संबोधन। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा मातुले। ऐसी व्यवस्था जिसमें मामा अर्थात माँ के भाई अर्थात मामा को प्रमुखता प्रमुख स्थान दिया जाता है उसे मातुले कहते हैं। अगला, समान पूर्वज के वंशज कहलाते हैं समवंशी नातेदार, उभयवंशी नातेदार या वंशा वंश परंपरागत नातेदार या समवर्ती नातेदार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समान पूर्व पुरुष पूर्वज के वंशज कहलाते हैं समवंशी नातेदार। जैसे गोत्र को हम देख सकते हैं, जैसे हम गोत्र को मा-, मानते हैं कि यह एक ही पूर्वज की संतान है। आवास नियम जो नवविवाहित को वर तथा वधू में से किसी एक के माता-पिता के साथ रहने का विकल्प प्रदान करता है कहलाता है मातुले, नवस्थानिक, पितृस्थानिक या द्विस्थानिक। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। तो ऐसा आवास नियम जिसमें वर या वधू किसी के माता-पिता के रहने का विकल्प प्रदान किया जाता है उसे द्विस्थानिक कहते हैं। अगला, जातिगत स्तरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसने पदा पदक्रम को प्रयोग में लिया है तथा भारत के समाज को पदक्रमित माना है? Louis Dumont, M N Srinivas, F G Bailey या एस सी दुबे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, जाति स्तरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से लुइस ड्यूमो ने पदक्रम का प्रयोग में लाया है जिससे भारतीय समाज को पदक्रमित माना है। और अगला है जीवन अवसर। जीवन में अवसर तथ्य है, वे समूह विशेष के वास्तविक भौतिक लाभ तथा अवसरों का वर्णन करते हैं, भले ही समूह का सदस्य इसे माने या ना माने। जीवन में अवसरों की भिन्नता किस प्रकार की असमानता को इंगित करती है? वस्तुपरक असमानता, व्यक्तिपरक असमानता, जीवन शैली में अंतर या उपभोग के विन्यास में अंतर। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, वस्तुपरक असमानता की बात करता है। जब जीवन अवसर तथ्य है तो उसे वस्तुपरक असमानता के अंतर्गत लेंगे। अगला, तो संकल्पना और समर्थक दिए गए हैं तो उन्हें सुमेलित करना है कूटों के अनुसार। तो बिलासी वर्ग, तो बिलासी वर्ग हमारा राइट मिल्स से संबंधित है। इस बिलासी राइट मिल्स नहीं है इसमें, तो देखते हैं और कौन है। बिलासी वर्ग हमारा थर्स्टिन वेबलन से संबंधित है। तो बिलासी वर्ग हमारा थर्स्टिन वेबलन से संबंधित है। सावयव एकात्मकता हमारा इमाइल दुर्खीम से संबंधित हो जाएगा। आधुनिकीकरण करोड़ोत्तर यह हमारा जेमसन से संबंधित है तथा औद्योगिकरण या करोड़ोत्तर यह हमारा डेनियल बेल से संबंधित होगा। तो बिलासी वर्ग थर्स्टिन वेबलन, आधुनिकीकरण ये हमारा हो जाएगा जेमसन से, औद्योगिकीकरण डी बेल से तथा सावय एकात्मक दुर्खीम से संबंधित होगा। अगला, निम्नलिखित में से किन किन अवधारणाओं के अंतर्गत मेरियट ने रचनांतरण की व्याख्या धर्म धर्मग्रंथीय रोस्टर से ईश्वर को एक विशिष्ट स्थान के वास्तविक तथा स्थानीय प्रवृत्तियों के व्यक्तियों द्वारा की है? सार्वभौमिकीकरण या संकुचितकरण, सामान्यीकरण, सार्वभौमिकरण, संकुचितकरण या विशिष्टीकरण या विशिष्टीकरण तथा बहुलवाद। तो इसका राइट आंसर डी हो, बी हो, ए हो जाएगा। मैकी मैरियट सार्वभौमिकरण एवं संकुचितकरण की बात करते हैं। इन्होंने अपनी दो अवधारणाएं दी हैं, सार्वभौमिकरण एवं संकुचितकरण। इसमें उन्होंने रचनांतरण की व्याख्या करते हुए धर्मग्रंथि रोस्टर से ईश्वर को एक विशिष्ट स्थान के वास्तविक तथा स्थानीय प्रवृत्तियों के व्यक्तियों द्वारा किया है। अगला, संस्कृतिकरण का व्यापक अर्थ है क्षैतिज गतिशीलता, सांस्कृतिक ऊर्ध्वगामी गतिशीलता, संरचनात्मक गतिशीलता या स्थानीयकरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। संस्कृतिकरण से व्यक्ति अपनी से उच्च परिस्थिति के मूल्यों विचारों को अपनाता है, जिसके कारण यह ऊर्ध्वगामी गतिशीलता कही जाती है। अगला, सामाजिक परिवर्तन का उद्विकासी सिद्धांत समाज के क्रमिक रूपांतरण की धारणा पर निम्नलिखित दिशाओं में से किन दिशाओं पर आधारित है? ऊर्ध्वाधर, रेखी, बहुरेखी, वक्र। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। यह एक रेखी या बहुरेखी होगा। तो राइट आंसर डी। सामाजिक परिवर्तन का उद्विकासी सिद्धांत या तो एक रेखी होगा या तो बहुरेखी होगा। अगला, अवधारणा और विचारक दिए हैं, इनको सुमेलित करना है। तो अनुकूलित संस्कृति, संवेदनीय संस्कृति या सर्वोपयुक्त उत्तरजीविता। और अगला है हमारा वर्ग विहीन समाज, चार्ल्स डार्विन और माल्थस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुकूलित, अनुकूली संस्कृति डब्ल्यू ऑगबर्न से संबंधित है। संवेदी संस्कृति हमारा पी ए सोरोकिन से संबंधित है। और सर्वोपयुक्त उत्तरजीविता की अवधारणा हमारा चार्ल्स डार्विन से संबंधित है। और वर्ग विहीन समाज की बात कार्ल मार्क्स करते हैं। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। अनुकूली संस्कृति की बात आगबर्न, संवेदनीय संस्कृति की बात पी ए सोरोकिन, सर्वोपयुक्त उत्तरजीविता हमारा डार्विन से, और जबकि वर्ग विहीन समाज की बात कार्ल मार्क्स करते हैं। अगला, तो यह आज का आखिरी क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन से फसल लगाने के लिए विन्यासों का विधि विविधीकरण करने हेतु बेहतर कृषि तरीकों को अपनाने का संवेद संवेद संवर्धन करते हैं? संचार सुविधाएं, आर्थिक उद्दीपक, गरीबी, परंपरावाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, फसल लगाने के विन्यासों का विविधीकरण करने हेतु बेहतर कृषि तरीकों को अपनाने का संवर्धन करते हैं।
तो संचार और आर्थिक उद्दीपक इससे संबंधित नहीं होंगे, जबकि गरीबी और परंपरावाद बेहतर कृषि को बनाने का संवर्धन करेंगे। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। तो यह वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।